हेलो दोस्तों, हमारे channel V S online tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। बिलासपुर यूनिवर्सिटी यानी अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले सभी कैंडिडेट का वार्षिक परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी हो गया है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल से ही अपना एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बिलासपुर यूनिवर्सिटी में अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के ब्राउजर को ओपन करेंगे। सर्च टैब पर आकर आपको बिलासपुर यूनिवर्सिटी लिख के सर्च कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ऑफिशियल साइट आ जाएगी, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय की ऑफिशियल साइट है, यहाँ पर ओपन हो जाएगी। अब नीचे आएंगे, यहाँ पर क्विक लिंक लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शंस आ जाता है। अब आपको इस पेज में नीचे आना होगा और यहाँ पर देखेंगे तो ऑनलाइन सर्विसेज यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। सो दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब जैसे आप वहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब जैसे आप इस पेज में नीचे आएंगे यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन एडमिट कार्ड लिखा हुआ आ रहा है। बगल में यहाँ पर डेस्कटॉप का आइकन है, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब जैसे दोस्तों आप वहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाता है। अब आपको इस पेज में नीचे आना होगा और यहाँ पर देखेंगे तो डाउनलोड का एक सेक्शन बना हुआ है। अब यहाँ पर डाउनलोड के नीचे एडमिट कार्ड लिखा हुआ आ रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से लॉगिन करने का पेज है वह आ जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए सबसे पहले यूजर आईडी डालेंगे, उसके बाद नीचे पासवर्ड डालेंगे और साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अगर आप अपना यूजर आईडी और पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ से आप अपना यूजर आईडी और पासवर्ड है उसे फॉरगेट भी कर पाएंगे। और फॉरगेट करने के लिए देखेंगे तो फॉरगेट पासवर्ड लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं या दोस्तों यहाँ पर आप अपना यूजर नेम डाल सकते हैं या आप अपना आधार कार्ड का नंबर डाल सकते हैं। अब जैसे आप यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर डाल के नीचे आएंगे और सर्च डिटेल पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर का कुछ अंक यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इस मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पर पूरा एंटर कर देना है और नीचे सेंड my account details लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर आईडी पासवर्ड है उसे भेज दिया जाएगा। अब यहाँ पर आएंगे तो फिर से आपको लॉगिन करना है। आपके मोबाइल पर जो भी आईडी पासवर्ड आई होगी उस यूजर आईडी को यहाँ पर डालेंगे, नीचे आपको पासवर्ड डालना है और साइन इन के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे आप साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका प्रोफाइल है इस प्रकार से लॉगिन होके आ जाएगा। इसके बाद आप अपने ब्राउजर के डेस्कटॉप मोड को ऑन करेंगे। ऑन करने के लिए यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखेंगे तो डेस्कटॉप साइट लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो इस प्रकार से इंटरफेस है डेस्कटॉप की तरह आपको देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं थर्ड नंबर पर आपको प्रिंट फॉर्म्स रिसिप्ट या एडमिट कार्ड लिखा हुआ आ रहा है, सो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने यहाँ पर और ऑप्शंस आ जाते हैं। तो दोस्तों एडमिट कार्ड लिखा हुआ आ रहा है, सो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा।
अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपका एडमिट कार्ड है इस प्रकार से डाउनलोड करने का जो पेज है यहाँ पर आ जाता है। आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका एग्जामिनेशन कैटेगरी, रोल नंबर, ये सारे डिटेल है यहाँ पर आ जाते हैं। तो आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए देख सकते हैं प्रिंट एडमिट कार्ड लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका एडमिट कार्ड है इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं थ्री लाइन पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप इसे जो है पी डी एफ फॉर्मेट में आप अपने मोबाइल पर सेव कर लेंगे। इस प्रकार से आपका जो एडमिट कार्ड है आपके मोबाइल पर सेव हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों इस एडमिट कार्ड को आपको प्रिंट कराने के लिए नज़दीकी आप जो है कंप्यूटर शॉप में चले जाएंगे और वहां से आप इस एडमिट कार्ड को आसानी से प्रिंट करा सकते हैं। इसके बाद आप यहां पर देखेंगे तो एडमिट कार्ड में यहां पर सबसे पहले आपका पूरा डिटेल है यहां पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर आप अपना फोटो भी देख पाएंगे और यहाँ पर नीचे आएंगे तो सभी यहाँ पर जो है अपने सब्जेक्ट के नाम और यहाँ पर जो है टाइमिंग और यहाँ पर डेट दिया गया है। सो दोस्तों इस प्रकार से नीचे आएंगे तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, ये सारे इंस्ट्रक्शन आपको बड़े ध्यान से पढ़ लेना होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप बड़ी आसान तरीके से बिलासपुर यूनिवर्सिटी का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं।